पूरे देश में जहां कोरोना महामारी के चलते संपूर्ण लॉकडाउन चल रहा है और समस्त विश्व महामारी से जूझ रहा है, इससे बचने के लिए हर कोई अपने अपने प्रयास कर रहा है। साहित्यकार भी इसमें किसी न किसी तरह अपनी भूमिका निभाने में पीछे नहीं हैं। जैसे कि जिला चंबा में पूर्ण रूप से कर्फ्यू लगा हुआ है, फिर भी जिला चंबा के कवियों ने जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि, यह संदेश देते हुए कोरोना हारेगा और भारत जीतेगा की तर्ज पर ऑनलाइन कवि सम्मेलन का आयोजन किया। वर्तमान हालात में जहां हर कोई अवसाद और चिंता से ग्रसित हो, अपने घरों में आज़ाद होते हुए भी बंधक बने रहने के लिए मजबूर हैं, तो वही ऐसे समय में कुछ रचनात्मक कार्य करते हुए जिला चंबा के कुछ कवियों ने ऑनलाइन कवि सम्मेलन की पहल की। यह कवि सम्मेलन पूर्ण रूप से कोरोना संकट उससे उपजी वर्तमान परिस्थितियों की परिधि में ही आयोजित किया गया। कवि सम्मेलन में जिला चंबा के प्रसिद्ध कवियों विक्रम कौशल, सुभाष साहिल, जगजीत आज़ाद, उत्तम सूर्यवंशी, विकास गुप्ता, श्याम अजनबी, युद्धवीर टंडन ने काव्य पाठ किया। सभी ने जहां एक और कोरोना को एक भयंकर समस्या बताया, तो वहीं इससे बचाव के लिए सामाजिक दूरी, व्यक्तिगत स्वच्छता, संयम और संबल को हथियार बताते हुए भविष्य में वही पुराने दिनों के लौटने की कामना की। इस काव्य पाठ का आयोजन व संचालन शिक्षक कवि युद्धवीर टंडन और कवि लेखक समाज सेवी उत्तम सूर्यवंशी द्वारा किया गया। सभी कवियों ने इस काव्य सम्मेलन को सफल बताते हुए भविष्य में भी इसी प्रकार से यदि स्थितियां बनी रहती हैं तो अन्य काव्य पाठ काव्य गोष्ठियों को करने पर अपनी सहमति व्यक्त की।
फिर से लौटेगा, वक्त फिर से लौटेगा, इंतज़ार कीजिए। ज़िंदगी खूबसूरत है, ज़िंदगी खूबसूरत है, ज़िंदगी से प्यार कीजिए। ज़िंदगी लड़ सके हर मुश्किल से यहाँ, ज़िंदगी लड़ सके हर मुश्किल से यहाँ, ज़िंदगी को इस तरह तैयार कीजिए, ज़िंदगी को इस तरह तैयार कीजिए। हाँ जी, मेरा सभी को नमस्कार। मैं उत्तम सूर्यवंशी, घरे रियो ते खरे रियो। बहुत अच्छा प्रयास चंबा के साहित्यकारों द्वारा, जिन्होंने ऑनलाइन कवि सम्मेलन करके इस कोरोना वायरस से बचने के लिए और लड़ने के लिए जो रचनाओं के माध्यम से संदेश दिया, वो अपने आप में बहुत काबिल तारीफ़ है। मैं सबका आभार व्यक्त करता हूँ जो इस सम्मेलन में जुड़े, और सबसे मैं दो हाथ जोड़कर विनम्र प्रार्थना भी करता हूँ कि जिस प्रकार से सरकार और प्रशासन जो आदेश दे रहा है कोरोना वायरस को लेकर, उस आदेश का पालन करें और सुरक्षित रहें और घरों में रहें।
पीआईटीवी के लिए सलूणी से उत्तम सूर्यवंशी की रिपोर्ट।